हमने जैसा कहा कि नहीं कि क्वेश्चन अपने आप बोलता है हमें लगाया कैसे जाए, ठीक है। देखिए मैं क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ता हूँ। क्वेश्चन कहता है कि an electron emitted by a heated cathode and accelerated through the potential difference of 2 kilo volt, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या निक-, लगाया गया, 2 किलो वोल्ट, बोले तो 2 into ten to power three volt, इतना पोटेंशियल लगाया गया। इंटर्स अ रीजन, तो ये जब इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेट हुआ तो एक ऐसे रीजन में इंटर किया जहां पर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड था 0.15 टेस्ला, यानी बी था 0.15 टेस्ला, इतना मैग्नेटिक फील्ड था। Determine the trajectory of the electron, तो पहला पार्ट कह रहे हैं कि इसकी ट्रेजेक्ट्री बताइए if transverse to the initial velocity. इसकी जो वेलोसिटी है ट्रांसवर्स है, ट्रांसवर्स है मतलब ट्रांसवर्स वेव आपने पढ़ी होगी, when the particle moves perpendicular to the direction of, uh, vibrations of the, the direction of the propagation of wave, यानी यहाँ पर थीटा कितना दिया है 90 डिग्री। अब चूंकि इलेक्ट्रॉन के बारे में बात कर रहे हैं तो कुछ बातें बिना जाने आप जानते हैं इलेक्ट्रॉन के करेक्टर के बारे में कि उसका चार्ज कितना होता है, वो बताने की जरूरत नहीं है। 1.6 into ten to power minus nineteen coulomb होता है। उसका मास कितना होता है 9.1 into ten power minus thirty one K G होता है। लेकिन एग्जामिनेशन में अगर गिवन है पहले से तो जो गिवन होगा उसी वैल्यू को आप लेंगे, एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। तो पहला पार्ट कह रहे हैं कि उसकी ट्रेजेक्ट्री क्या होगी, और दूसरी बात ये कह रहे हैं कि makes angle 30 degree with this. अब देखो ट्रेजेक्ट्री क्या होगी, मतलब केवल ट्रेजेक्ट्री आपसे नहीं पूछ रहे हैं, मतलब ट्रेजेक्ट्री का मतलब आपको उसकी पूरी उसके बारे में बात करनी पड़ेगी। तो उसकी पहले तो आपको क्वेश्चन दोबारा पढ़ लेते हैं। Determine the trajectory of the electron if the field is transferred to the initial field, makes an angle 30 degree with the initial velocity. तो आपको पहले उसकी वेलोसिटी नहीं मालूम। ट्रेजेक्ट्री का मतलब सर्कुलर थोड़े बोलेंगे, सर्कुलर बोलेंगे तो आपको ये बताना पड़ेगा ना कि what is the velocity of that, what is the radius of that path. अगर सर्कुलर है तो वो किस रेडियस के सर्कुलर पाथ में मूव करेगा, ठीक है। तो पहले वेलोसिटी निकालिए। इलेक्ट्रॉन को वेलोसिटी देता कौन है भाई? इलेक्ट्रॉन अगर बाहर निकलेगा उसके बाद कौन सी एनर्जी है, तो एनर्जी मिलती कैसे? जूता दिखा के दौड़ा देंगे भागेगा इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन को एक पोटेंशियल डिफरेंस से खींचा जाता है ना, तो इलेक्ट्रॉन को अगर we potential difference से खींचा तो आपने एनर्जी उसको कितनी दी है, ईवी, और वो किसके इक्वल हो जाएगी, हाफ एम we square के बराबर हो जाएगी, ठीक है भाई। अगर आपसे ट्रेजेक्ट्री पूछा है तो ट्रेजेक्ट्री केवल सर्कुलर बताने से काम नहीं चलेगा। Circular means which type of circle, what is the radius of the circle. तो यहां से वेलोसिटी निकलेगी इलेक्ट्रॉन की स्मॉल we, तो two E V upon एम का अंडर रूट, तो two under root two, E के बारे में जानकारी आपको है one point six into ten power minus nineteen, V के बारे में जानकारी two into ten power three upon M के बारे में नाइन तो नहीं दिया गया है, हाँ नाइन पॉइंट वन ही दिया गया है। नहीं, हम तो केवल वो, वो देख रहे थे ना हम कि वो अंडर रूट है माइनस थर्टी वन। इसको कैलकुलेट करिए तो v की जो वैल्यू आई है वो आई है two point six five into ten power seven, two point six five into ten power seven metre per second. यानी इस वेलोसिटी से वो इंटर किया है किस, उस चैम्बर में। और आप जानते हैं जिस वेलोसिटी से वो इंटर करता है वो डिसाइड करता है कि उसका रेडियस क्या होगा। तो रेडियस ऑफ द पाथ निकालते हैं, ये पहले निकालेंगे आप, मतलब ये पहले पार्ट का ये पार्ट नहीं है, यानी एक तरीके से ये इस पार्ट का पार्ट नहीं है, ये वेलोसिटी पहले आप निकालेंगे। यहाँ तक निकालिए जरा, ये टू पॉइंट सिक्स फाइव है, सिक्स फाइव कर दीजिएगा तो वेलोसिटी आपको निकल आई, ठीक है। तो वेलोसिटी को अलग नोट कर लेते हैं, ये वेलोसिटी याद रखिएगा, मतलब याद मतलब तो लिख लिख लीजिएगा, हम तो रफ किए दे रहे हैं ना। अब पहला पार्ट आपसे क्या करें, पहला पार्ट करें भाई इलेक्ट्रॉन की ट्रेजेक्ट्री क्या होगी। ट्रेजेक्ट्री मतलब circle means which type of circle, तो आपका गोल गोल सर्कल, उन्होंने ये तो नहीं कहा विच रेडियस, ट्रेजेक्ट्री पूछी। फिलहाल आप वेलोसिटी क्या आपने बताया है two point six five into ten to power seven metre per second. अब देखिए जब इलेक्ट्रॉन एंट्री करेगा इसमें तो रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, तो हमने बताया कि ई वी बी साइन नाइन्टी, इतना फोर्स लगेगा ना, और ये इसको क्या प्रोवाइड करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा। तो आर की वैल्यू क्या निकलेगी, M V upon E B, सब कुछ मालूम है ना, एम भी हमको मालूम है nine point one into ten power minus thirty one, V क्या है velocity two point six five into ten to power seven upon E है one point six into ten to power minus nineteen और बी है ज़ीरो पॉइंट वन फाइव टेस्ला। जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू आएगी ten power minus three metre, ten to power minus three metre यानी वन मिलीमीटर। यानी आप कहेंगे कि when there is a transverse path then it will move in a circular path of radius one millimetre. ठीक है, ये वो जानना चाहते थे, ठीक, नोट करें। सेकेंड पार्ट आपसे कह रहा है कि electron makes an angle of thirty degree with the initial velocity, यानी अगर वो इनिशियल वेलोसिटी जो उसकी है भाई साहब वो थर्टी डिग्री एंगल से एंट्री करेगा तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो ये है मैग्नेटिक फील्ड बी और ये एक्स डायरेक्शन में मान लेते हैं, ये वाई डायरेक्शन है, ये जेड डायरेक्शन है, और इधर ना आकर के ये मैग्नेटिक फील्ड के साथ थीटा एंगल बनाते हुए एंट्री कर रहा है, तो यानी कि वी के दो कंपोनेंट होंगे, एक वी पैरेलल होगा और एक वी परपेंडिकुलर होगा। तो वी पैरेलल क्या होगा? वी पैरेलल होगा वी कॉस 30। इसकी वैल्यू आप निकाल लेंगे। वी कितना आया हुआ है? 2.65 into ten power seven cos thirty is root three by two. इसकी वैल्यू जो भी निकले इसकी
सीधा ही कर दिया M V cos thirty upon E B. M V E B की वैल्यू पता है, सीधा साइन थर्टी से मल्टीप्लाई कर देना।
समझ में आ गया? हाँ, तो इतना ही समझो। जिस कहाँ हो तुम? <laughs> तुम तो जो है <laughs> लगा थोड़ी होता, वो तो जो है वो है। इसकी वैल्यू जो हमने कैलकुलेट किया तो ये वैल्यू आई है 2.3 इंटू टेन पावर सेवन। ये सब अप्रॉक्स वैल्यू होती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप डायरेक्ट लिख दोगे, आप ना अपनी वैल्यू निकालेंगे। और राउंड अप करने के पहले ये ध्यान रखिएगा 2.3 को अगर राउंड अप किया है एक डिजिट पर तो दूसरी डिजिट को इग्नोर नहीं करेंगे। आप जानते हैं राउंड अप करने का तरीका क्या होता है, ठीक है। अच्छा, ड्यू टू परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या होता है? ये सर्कुलर पाथ में मूव करता है, तो आर क्या हो जाए सर्कुलर पाथ का? M V perpendicular upon E B, ये तो होता होगा ना। तो वी परपेंडिकुलर डायरेक्ट लिख दें, एम बोले तो 9.1 into ten power thirty one. V perpendicular क्या होगा? We sine 30, यानी कि 2.65 into ten power seven into sine thirty is one point two, one by two, और E is what? 1.6 into ten power minus nineteen, B is what? 0.15 tesla. तो ये जो रेडियस यूनिट मत लिखिए, ये जो रेडियस आई हुई है ये आई हुई आपकी 0.50 मिलीमीटर, 0.50 मिलीमीटर अप्रॉक्सीमेट है। तो इतने रेडियस के हेलिकल पाथ में मूव करेगा। हमने कहा था वो हेलिक्स होगा ना, हेलिकल पाथ। भाई हमने क्या कहा था कि जो वी परपेंडिकुलर, वी पैरेलल है, पैरेलल की वजह से किधर मूव करता है? वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, और परपेंडिकुलर की वजह से सर्कुलर। अब वो सर्कुलर भी मूव करे, आगे बढ़े, तो वो ऐसे स्प्रिंग टाइप का होगा ना, हेलिकल पाथ मूव करेगा। और हेलिकल पाथ में एक पिच वर्ड बताया गया था, कभी कभी पूछा जाता है। नहीं, निक-, कहा, अरे कहा तो रेडियस भी निकालने के लिए नहीं है, इसलिए अगर हम, हम, अगर हम हेलिकल पाथ की बात कर रहे हैं तो हमको उसका पिच निकालना चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पिच भी निकालेंगे। पिच क्या होता है? कोई भी स्क्रू जब घूमता है तो घूमते वक्त वो अंदर या बाहर जाता है, तो एक पूरा रोटेशन कंप्लीट करने में जितना वो आगे बढ़ेगा उसको हम उसकी पिच कहते हैं। अगर स्क्रू को ध्यान से देखिए तो एक टर्न दूसरे टर्न के बीच थोड़ा गैप होता है, उसी को पिच कहते हैं। तो पिच का मतलब डिस्टेंस, और डिस्टेंस का मतलब क्या होता है? Velocity into time. वेलोसिटी कौन सी? पैरेलल कंपोनेंट, और टाइम कौन सा? टाइम पीरियड, जितने टाइम पीरियड में उसने एक ऑसिलेशन या एक रोटेशन कंप्लीट किया है। और वी पैरेलल क्या निकाला है आपने? वी कॉस 30, वैल्यू निकाल भी सकते हैं। और टाइम पीरियड क्या होगा?
Upon V sine
आर का है लिख रहे हो, डायरेक्ट फॉर्मूला बताओ ना, आर पे डिपेंड ही नहीं करेगा, डायरेक्ट बताओ ना,
sir direct sir easy हो जाएगा
डायरेक्ट बताओ ना, डायरेक्ट हम टफ हो जाने दो।
sir direct two pi r upon V sine thirty
अच्छा बताओ। अच्छा two pi R upon V sine thirty इन्होंने बताया, सही बताया इन्होंने।
V sine thirty कट जाएगा।
इसे करें सब काट दो, और एम तो आएगा नहीं,
नहीं है।
आर फिर रखेंगे हमें, ये रखना पड़ेगा।
आर रख देंगे।
अच्छा अब यही है ना, तुम करो यार, हम काहे रखें, वो डबल अप्रॉक्स हो जाएगा ना, आंसर में दिक्कत आएगी। ये अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आर में रखेंगे, फिर अप्रॉक्सीमेट वैल्यू, डबल अप्रॉक्सीमेट हम नहीं रखेंगे। क्या होगा, two pi M upon Q भी होता है ना, क्यू बोले तो ई, तो यहाँ से पिच की वैल्यू निकालेंगे, अपने आप कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये उसका पाथ पूरा ट्रेजेक्ट्री आ गई कि ट्रेजेक्ट्री होगी तो फिर क्या-क्या उसमें निकालना है, पूरा चीज़ हमने निकाल दी, ठीक।